तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam helper में। तो बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। जैसा कि मैंने आपको कल बोला था कि आपका कल जो है एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया, तो मैंने आपको बोला था कि तीन सितंबर को होना हो आपका डेफिनेटली जो है आपको देखने को मिलेगा। तो आपका जो है Admit Card Out हो चुका है। हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपको जो है आपका जो एडमिट कार्ड है कैसे जो है उसे डाउनलोड करना है, वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आपको डाउनलोड करना आता है तो आप जाइए और डाउनलोड कर सकते हैं। उसकी जो लिंक है वो एक्टिवेट कर दी गई है। मैं ये बताने वाला हूँ कि इस जो एडमिट कार्ड आया है इसमें क्या क्या लिखा हुआ है, क्या क्या आपको जो है गलतियां नहीं करनी है, क्या क्या उसमें ले जाने को बोला गया है, क्या सावधानियां आपको बरतनी है, आपका टाइमिंग कब है, शिफ्ट कौन सी है, सेंटर एक ही जगह पड़ा है क्या है, पूरी डिटेल हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके NVS के फाइनल सिलेक्शन तक हम आपके साथ बने रहेंगे, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको उसे डाउनलोड कैसे करना है। तो सबसे पहले देखिए आप होम स्क्रीन पर आ जाएंगे, यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जैसा कि आपको मालूम है NVS टाइप कर देना है। NVS टाइप करने के बाद जो है नवोदय विद्यालय समिति की फर्स्ट वेबसाइट दिखेगी, इस पर क्लिक कर देंगे आप। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये खुल के आ जाएगा। तो देखिए आपको यहाँ पर इसको काट देना है, ठीक है। ऊपर भी लिखा था एडमिट कार्ड डाउनलोड करने, देखिए ये दिख रहा होगा आपको link for downloading e admit card, देखिए चल रहा है। तो इस पर आप क्लिक कर देंगे, यहाँ से ओके कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस आएगा। मैं एक सेकेंड, तो ये देखिए आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी जो कि आपका NVS करके लिखा हुआ, NVS करके जो कि आपके एडमिट कार्ड पर लिखा हुआ, और यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड फिल कर देना है। फिल करने के बाद जो है आप अंदर जाएंगे, मैं अंदर जाके आपको दिखा देता हूँ। तो जब आप अंदर आ जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का खुल के आएगा। एक में लिखा हुआ है एप्लीकेशन की डिटेल, यहाँ पर आपकी पूरी जानकारी होगी। एक में लिखा हुआ है एडमिट कार्ड, तो आपको एडमिट कार्ड वाले पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, NVS Ldc typing test का होगा सोलह सितंबर को होना है, जैसा कि उन्होंने बोला था। जोन आपका जो वो पड़ा हुआ है यानी कि सेंटर है वो है I O N digital zone I D Z two sector sixty two. जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जो पिछली जब लास्ट ईयर भर्ती हुई थी तब भी यही सेंटर आपको देखने को मिला था नोएडा में, क्योंकि जिसके सेंटर जो है फिक्स होते हैं, ठीक है ना। सेक्टर सिक्सटी टू मैंने बताया भी था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि दो हज़ार इक्कीस को नौ सितंबर को होने वाला है, छः दस पी एम से साढ़े छः दस पी एम तक, ठीक है ना। ये आपको दिख रहा होगा, ये सोलह सितंबर की डेट है, छः दस पी एम तक, ये साढ़े छः, छः दस से साढ़े छः तक, ये पता नहीं क्या लिखा हुआ है, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर देखिए आपको ये ये चीज़ दिख रही होगी, ठीक है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने को। यहाँ से आप डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो है इस तरीके का विंडो होगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि एडमिट कार्ड कैसा आया है, क्या क्या उसमें लिखा हुआ है, क्या क्या आपको सावधानियाँ रखनी है। अगर आप कुछ भी गलती करते हैं तो आपको पूरा आपका जो प्रोसेस है, पूरा आपका जो है मतलब इतना मेहनत बर्बाद जा सकता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको लिए चल रहा हूँ। तो ये देखिए, ये आपके सामने मेरा एडमिट कार्ड खुला हुआ है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है मैं बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए नवोदय का ये अरे भाई रुक जाओ एक सेकंड, ये देखिए यहाँ पर क्या क्या लिखा मैं देखता हूँ। कौशल टाइपिंग परीक्षा के लिए ई प्रवेश पत्र, ठीक है, ये हमारे उम्मीदवार का नाम है, ठीक है, यहाँ पर पद दे रखा था आपका, श्रेणी दे रखी है, ठीक है, नीचे करेंगे ये फादर्स नेम वगैरह है, ठीक है। अब देखिए ये वाली चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, परीक्षा केंद्र का नाम, ठीक है, यहाँ पर है I O N digital zone करके I D Z two sector sixty two, ठीक है। तो और ये देखिए सेक्टर सिक्सटी टू ये पूरा, तो अगर आपका सेम एड्रेस पे आया है, ठीक है, आपका अगर सेम एड्रेस पे आया ना तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं सर मेरा सेम एड्रेस पे आया है, बिल्कुल, क्योंकि ज़्यादा अब मुझे देखना है कि अगर सेंटर एक से ज़्यादा मिले हैं या कहाँ मिले हैं तो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप जो है बिल्कुल कमेंट में कमेंट कर दिए सर सेम, अगर सेम है तो सेम, अगर सेम नहीं है तो not same, ठीक है ना, ऐसा कर दिए। इसके बाद देखिए आपकी अगर इंग्लिश की टाइपिंग है, ठीक है, यहाँ पर लिखा था मेरी इंग्लिश सेलेक्ट किया था मैंने, तो देखिए इंग्लिश सेलेक्टेड है, यहाँ पर सोलह नौ दिखा रहा है, गुरुवार को टाइपिंग हुई, बट यहाँ पर देखिए शिफ्ट फर्स्ट दिखा रहा है, बट ये टाइमिंग अजीब सी है, देखना, ये देखिए टाइमिंग, परीक्षा केंद्र पर रिपोर्टिंग का समय शाम साढ़े चार बजे और प्रवेश द्वार बंद होने का समय साढ़े पाँच बजे, और जो टाइपिंग शुरू होगी वो होगी छः बजे, यानी कि रात में टाइपिंग शुरू करवाएंगे। ये क्या सेंस है यार, मतलब रात में टाइपिंग करवा रहे हैं छः बजे और शिफ्ट बने, फिर इसके बाद शायद शिफ्ट टू होगी, तो यानी कि फिर ऐसे तो फिर जो आपके जो हिंदी वाले हैं, हिंदी वाले उनका शिफ्ट टू में हुआ तो मतलब उनको तो यार मतलब आठ या नौ बज जाएंगे रात के। तो मतलब आपको अपना कमेंट करना है कि आपने क्या चूज़ किया था, आपकी टाइमिंग क्या है, शिफ्ट कौन सी है, पूरा आपको डिटेल वाइज लिख देना, मतलब सेंटर ये है, सेंटर के आगे सेंटर, टाइमिंग और शिफ्ट लिख देना है और वहाँ पर डाल देना है ये मेरी चीज़ है, ठीक है। इंग्लिश मैंने चुनी थी, पूरा आप डिटेल वाइज लिखिए तो उससे एक आंकड़ा हमें एक आइडिया लग जाएगा कि कौन सी कौन सी शिफ्ट में कितने बजे आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। चलिए इसके बाद मैं डिटेल आपको दिखा देता हूँ पूरा नोटिफिकेशन। ये तो मेरा ऊपर का था, अब इसमें जो पॉइंट दिए गए उन्होंने जो पूरे इन्फॉर्मेशन दी है वो मैं दिखा देता हूँ, तो बने रहिएगा वीडियो पर, ठीक है, और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए ये मेरा पूरा पीडीएफ खुला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये लिखी हुई है कि Kaushal the skill typing test will be taken on computer, यानी कि आपका स्क्रीन टू स्क्रीन होने वाला है, जैसा कि मैंने आपको बताया था स्क्रीन टू स्क्रीन जो है आपकी जो है टाइपिंग होने वाली है, कोई घबराने की टेंशन नहीं है, ठीक है। पहला पॉइंट ये क्लियर। दूसरा पॉइंट लिखा है कि इसमें कुछ नहीं लिखा है, मतलब ये लिखा है कि कौशल टाइपिंग टेस्ट में जो आने वाले उम्मीदवार हैं उन्हें तीस word per minute, word per minute English की और पच्चीस जो है हिंदी की देना पड़ेगी, ठीक है। यदि कोई भी देखिए यहाँ पर लिखा है कि यदि कोई जो उम्मीदवार है टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करने में विफल रहता है तो विस्तृत विज्ञापन मतलब कार्रवाई की जाएगी, उम्मीदवारी रद्द हो जाएगी, ठीक है ना। अगर आप वहाँ पर तुरंत आपको पता चल जाएगा, जैसे आपने टाइपिंग करा, अगर आप सेलेक्टेड है तो वहाँ लिखा आएगा टाइपिंग निकल गई तो सेलेक्टेड, नहीं निकली तो फेल, ठीक है ना। तो आपको ये आइडिया लगेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये रहा, तो बने रहिएगा वीडियो में, बहुत इंपॉर्टेंट आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ठीक है ना। इसके बाद तीसरा जो पॉइंट है वो क्या लिखा हुआ है, देखिए एलडीसी के लिए टाइपिंग टेस्ट ये पद है, ठीक है। ये भी देखिए यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ साफ साफ फॉन्ट, ठीक है, रेमिंगटन गिल यानी हिंदी का, ठीक है, कृतिदेव नहीं है ये, रेमिंगटन गिल मंगल फॉन्ट पे चलता है, ठीक है ना। तो पच्चीस वर्ड पर मिनट है और इंग्लिश का तो वही है तीस वर्ड पर मिनट, ठीक है। तो तीसरा पॉइंट हो गया। अब देखिए मॉक टाइपिंग, जैसे मैंने आपको बताया था अपनी वीडियोज़ में कि आपको मॉक टाइपिंग दिया जाएगा, तो यहाँ पर लिखा है मॉक टाइपिंग परीक्षा के बाद वास्तविक टाइपिंग परीक्षा के लिए दस मिनट की, ठीक है, जैसा मैंने आपको बोला था बिल्कुल वैसा ही सेम हो रहा है। दस मिनट की जो है आ, जो है आपको टाइपिंग मिलेगी और उससे पहले एक दो मिनट का मॉक आपको देने के लिए दिया जाएगा। उसके बाद जैसे ही जो इंस्ट्रक्टर है वहाँ पर आपको स्टार्ट टाइपिंग बोले तो स्टार्ट टाइपिंग कर देना। जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया था, बिल्कुल सही आपको जानकारी मैंने दी थी, आप देख सकते हैं वीडियो जाकर, ठीक है। इसके बाद ये कुछ नहीं है, बस ये लिखा है कि एलडीसी मतलब अगर टाइपिंग टेस्ट देते हैं तो ये फाइनल नहीं है आपका, ठीक है ना। इसके बाद मेरिट लिस्ट बनेगी, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है कि जो आपका परीक्षा केंद्र है वो बदलना नहीं जाएगा। नेक्स्ट है कि टाइपिंग परीक्षा के प्रारंभ से आधे घंटे पहले मुख्य गेट बंद कर दिया जाएगा। यानी कि देखिए साढ़े पाँच पे तो अपना गेट बंद हो रहा, गेट क्लोजिंग। छः बजे जो है आपकी जो है टाइपिंग शुरू होगी, छः बजे, ठीक है ना, छः बजे यार मतलब। तो ये देखिए मतलब छः बजे शाम क्या टाइपिंग, मतलब मेरे को समझ में नहीं आया, वो भी शिफ्ट फर्स्ट में। आप अपनी जल्दी से शिफ्ट टाइप कीजिए और क्या क्या है टाइमिंग है वो पूरा बताइए, सेंटर कहाँ पर पड़ा है सब कुछ बताइए, ठीक है ना। इसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि आठवां पॉइंट कि उम्मीदवार को क्या क्या लेके आना है अपने साथ। देखिए ये वाला एडमिट कार्ड तो ले ही जाना है, ई प्रवेश पत्र, इसके बिना, इस ई प्रवेश पत्र के बिना किसी भी उम्मीदवार को अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। इसको लेके आना, इसके साथ एक फोटो पहचान पत्र लेके आना है, यानी फोटो आईडी लेके आना है, कोई भी आधार कार्ड है, वोटर कार्ड है, जो भी है। फोटो कॉपी या स्कैन की हुई कॉपी नहीं चलेगी वहाँ पर, आपको ओरिजिनल ले जाना पड़ेगा, ठीक है। और एक आप हो सके तो एक एक फोटो कॉपी भी रख लेना, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आप पहले से लेके चलना और ओरिजिनल तो लेके जाना, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, भूलना मत, ठीक है ना। उम्मीदवार का पहचान मूल प्रमाण पत्र से मिलाकर किया जाएगा, ठीक है ना। तो जो आपने भरा था हो सके तो वही लेके जाइएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए नाइन पॉइंट लिखा है कि उम्मीदवार को दी गई तिथि एवं समय के अनुसार टाइपिंग परीक्षा केंद्र पर रिपोर्टिंग समय पर पहुंचना अनिवार्य है, ताकि औपचारिक जो उनकी औपचारिकता वो पूरी जैसे कि अंगूठे से निशान बायोमेट्रिक लिया जाएगा, तलाशी वगैरह, फोटो मिलान वगैरह, ये सब डिटेल ली जाएगी। तो आप हो सके तो जैसे मेरा साढ़े चार का रिपोर्टिंग टाइम है तो मैं लगभग साढ़े तीन चार के समथिंग वहाँ पर पहुँचने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो आप भी एक से डेढ़ घंटा या आधे घंटे पहले पहुँचने की पूरी पूरी कोशिश करिएगा। दस बार लिखा है कि मतलब ये वैध जो मतलब जो वहाँ पर कुछ डिवाइस हैं जो ले जा नहीं सकते, तो वैध चीज़ें तो देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, परस वगैरह, बेल्ट वगैरह, ठीक है। इसके बाद इलेवंथ जो पॉइंट है आपका वो है कि आपको टाइपिंग पूरी करने के बाद ही परीक्षा केंद्र से बाहर जाने दिया जाएगा। बारहवां पॉइंट है कि ये प्रवेश पत्र उम्मीदवार की नियुक्ति को सुनिश्चित नहीं करता है, ठीक है। यानी कि आपके पास मतलब ये कुछ नहीं है, आप पढ़ लीजिएगा, मतलब कुछ नहीं है, ठीक है ना। तेरहवां जो पॉइंट है वो लिखा है कि अगर आपके, हाँ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप एडमिट कार्ड देख लीजिए और अपना पुराना एडमिट कार्ड देख लीजिए, उसमें अगर चीज़ें मैच हैं तो तो ठीक है, अगर मैच नहीं हो रही है एक में मतलब कुछ भी फादर नेम वगैरह फोटो में दिक्कत है, तो आप देखिए एक दिन पहले जाके वहाँ पर लिखा हुआ है कि आयोजन के एक दिन पहले वहाँ पर एक सुविधा काउंटर दिया जाएगा आपको, दिल्ली में ही दिया जाएगा दस बजे से दो, तो वहाँ पर जाकर आप उसे करेक्शन करा सकते हैं अगर आपके में कोई एडमिट कार्ड में गलती है तो, ठीक है। ये एक हो गया। चौदहवां जो पॉइंट है वो है कि उम्मीदवार को स्क्रीन पर प्रदान की गई जानकारी, रोल नंबर इत्यादि टाइप करना होगा और फिर कन्फर्म बटन दबाना होगा, ठीक है। तो आपको वहाँ पर जो है इन्फॉर्मेशन फिल करना पड़ेगी, मेरा रोल नंबर है या और ये पासवर्ड है जो भी है, फिर उसके बाद आपकी टाइपिंग शुरू होगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये पंद्रहवा जो पॉइंट है वो मुझे लगता है ये मॉक टेस्ट के लिए इशारा करता है, मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट की तरफ, क्योंकि इस पर लिखा है उम्मीदवार जो है नियत रूप से कौशल टाइपिंग परीक्षा से अनु अधिसूचना, अनुदेशों, परिपत्रों के माध्यम से नवीनतम अपडेट के लिए निम्नलिखित वेबसाइट की निरंतर देखते रहें। यानी कि कुछ अपडेट दे सकते हैं ये टाइपिंग से रिलेटेड, है ना। तो ये दे सकते हैं कि एक मॉक लिंक दे दें आपको, जिससे आप मॉक लगा लें कि मतलब ऐसा ऐसा आएगा कुछ, है ना, इस तरीके से हिंदी की टाइपिंग कैसे रहेगी। तो आप बिल्कुल विजिट करते रहिए, अगर कोई सूचना आती है मैं भी विजिट करते रहूँगा, आपको तुरंत सूचित कर दूँगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। आखिर तक मैं आपके साथ बना रहूँगा, जब तक आपका बिल्कुल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह कुछ नहीं होता सब तक, तब तक मैं आपके साथ बना रहूँगा, ठीक है। तो यही पॉइंट था, और बाकी तो ये फिर कोविड का सेल्फ डिक्लेरेशन भरेगा, ठीक है। तो आप जल्दी से जाइए कमेंट बॉक्स खुला है तो वहाँ पर आप अपना जो है वो कमेंट कर दीजिए, आपकी आई मतलब आपका शिफ्ट कौन सा है, टाइमिंग क्या है, ठीक है, और सेंटर क्या पड़ा है आपका, ठीक है, कौन सी लैंग्वेज चूज़ की थी आपने, पूरा मतलब डिटेल वाइज लिख दीजिए, ठीक है ना। तो बने रहिए वीडियो में। अगर कोई आपको दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बोल सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम पर The Exam helper के नाम से एक पेज बना हुआ है, उस पर आप सर्च करके वहाँ पर आप हमसे पर्सनली जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।